क्या आप जानते हैं? लुटेरी अर्थव्यवस्था क्या है? रॉबर इकोनॉमी। ये वे आर्थिक क्रियाएँ हैं जिनके अंतर्गत त्वरित लाभ के लिए प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन किया जाता है, जिससे भविष्य के लिए उपयोगी विविध संसाधनों का अनावश्यक विनाश किया जाता है और निकट भविष्य में उनकी पूर्ति संभव नहीं होती। आर्थिक विकास के दौर में मनुष्य अनेक ऐसे कार्य भी करता है जो भूतल पर दूरगामी आर्थिक प्रभाव भी छोड़ जाते हैं। ऐसी अर्थव्यवस्था को फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता ब्रंच ने लुटेरी अर्थव्यवस्था की संज्ञा दी है। उन्होंने इसके अंतर्गत खनिजों के विदोहन तथा पौधों और पशुओं के विनाश को सम्मिलित किया है। इन विनाशकारी आर्थिक क्रियाओं को आर्थिक लूट भी कहा जाता है। कि राशि चक्र यानी जोडियक क्या है? आकाशीय गोले पर, सेलेस्टियल स्फीयर पर 16 डिग्री की चौड़ाई पर निर्मित एक काल्पनिक पेटी जो उन दो वृत्तों के मध्य स्थित है, जो क्रांतिवृत्त यानी एलिप्टिक से दोनों ओर 8 डिग्री की दूरी पर तथा उसके समानांतर स्थित हैं। इसमें सूर्य, चंद्रमा और अन्य ग्रहों के आभासी पथ स्थित हैं। ये बारह समान खंडों यानी राशियों में बटे हुए हैं और प्रत्येक राशि के अंतर्गत 30 डिग्री क्षेत्र सम्मिलित है। इसका निर्धारण आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व बसंत विषुव यानी स्प्रिंग इक्विनॉक्स पर सूर्य की स्थिति में किया गया था। प्रत्येक राशि को उसके प्रखंड में स्थित एक विशिष्ट तारामंडल द्वारा व्यक्त किया गया है। इस प्रकार वर्ष के 12 महीनों से प्रत्येक महीना राशि चक्र के तारामंडलों में से किसी एक तारामंडल से संबद्ध होता है। कि रिया क्या है? ये कीपाकार सागर तटीय जलमार्ग या खाड़ी है, यानी इनलेट है, जिसका निर्माण सागर तल में उत्थान अथवा तटीय तल के स्थल के निमज्जन के परिणाम स्वरूप तटवर्ती नदी घाटी के जलमग्न होने से होता है। इसका निर्माण प्रायः उन क्षेत्रों में होता है जहाँ पूर्ववर्ती पहाड़ियाँ तथा नदी घाटियाँ तट से लंबवत रूप में पाई जाती हैं। तट के जलमग्न हो जाने पर कठोर शैलों से निर्मित टीले और पहाड़ियाँ जल के ऊपर द्वीपों तथा अंतर्द्वीपों के रूप में दृष्टिगोचर होती हैं। ये निमग्न घाटियाँ एस्चुअरी के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। नदी घाटी के निमग्न होने से निर्मित इस प्रकार के तट को रिया तट कहते हैं। इंग्लैंड के उत्तरी पश्चिमी भाग, आयरलैंड तट तथा ब्रिटेन के पश्चिमी तट पर इस प्रकार के तट पाए जाते हैं। कि लुप्त सरिता क्या है? डिसअपियर्ड स्ट्रीम। ये एक ऐसी सरिता है जिसका जल कुछ दूरी तक भूसतह पर प्रवाहित होने के पश्चात प्रवेश्य शैलों की संधियों तथा छिद्रों से होकर भूमिगत हो जाता है और सरिता सतह पर अदृश्य हो जाती है। इस प्रकार की सरिताएँ प्रायः चूना पत्थर यानी कास्ट प्रदेशों में मिलती है। हिमालय की तलहटी में कंकड़ पत्थर वाले भाबर प्रदेश में भी छोटी छोटी सरिताएँ लुप्त हो जाती हैं, जो आगे चलकर तराई के मैदानों में पुनः सतह पर बहने लगती हैं।
लेगून क्या है? ये सागर तट पर स्थित एक उथला जल क्षेत्र है, जो संकीर्ण स्थलीय पेटी या अवरोध, यानी रोध, रोधिका, भित्ति आदि द्वारा सागर से अंशतः अथवा पूर्णतः पृथक होता है। इसका निर्माण अधिकांशतया अपतट रोधिका, रोध, प्रवाल भित्ति अथवा प्रवाल वलय द्वारा तटवर्ती जल को मुख्य सागर से पृथक कर देने से होता है। किसी खाड़ी या लघु निवेशिका के सम्मुख पंक, रेत, बजरी आदि के निक्षेप से जब तक किसी रोधिका या रोध का निर्माण होता है, सागर तट और रोधिका या रोध के मध्य उथला सागरीय जल बंद हो जाता है तथा लैगून का निर्माण होता है। उड़ीसा के तट पर चिल्का झील इसका उदाहरण है। इसी प्रकार तटीय प्रवाल भित्ति, अवरोधक भित्ति अथवा प्रवाल वलय से आबद्ध सागरीय जल लैगून के रूप में पाया जाता है। क्या करेला में कोई औषधीय गुण भी है? करेला तो औषधीय गुणों का भंडार है। करेले की कड़वाहट भले ही पसंद न हो, लेकिन स्वास्थ्य के लिए ये अमृत है। अभी तक लोग स्वाद बदलने के लिए या डायबिटीज़ दूर करने के लिए करेले का उपयोग करते थे। अमेरिका के सेंट लुई यूनिवर्सिटी के शोध दल द्वारा किए गए एक अन्वेषण के अनुसार करेले के सेवन न केवल मधुमेह को दूर करने में मदद मिलती है, बल्कि इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्व कैंसर से भी बचाते हैं। इस शोध के अनुसार करेले में विभिन्न प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स एवं एसिड्स पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने और इम्यून सिस्टम को मज़बूत बनाने का काम करते हैं। करेले में विटामिन ए और सी के साथ ही इसमें पोटेशियम, फाइबर, जिंक, आयरन आदि पोषक तत्व भी पाए जाते हैं, जो शरीर को स्वस्थ रखने के साथ ही आँखों की रोशनी भी बढ़ाते हैं। ये हड्डियों को मज़बूत करने के साथ ही घावों को भरने में भी मदद करता है। इसके सेवन से वज़न भी कम होता है। कि फल पकने की प्राकृतिक प्रक्रिया होती है, इसे जानिए। फलों का पकना एक प्राकृतिक प्रक्रिया होती है, जिसमें फल ज़्यादा मीठे, कम हरे, मुलायम, रसीले और सुस्वादु हो जाते हैं। आमतौर पर यह प्रक्रिया पेड़ों व वृक्षों की डाली व शाखाओं पर ही होती है, लेकिन कारोबार हेतु पके फलों को दूर तक भेजने में काफ़ी नुकसान होता है। फलतः उनका भंडारण करके पकाया जाता है। पकने के लिए किए गए भंडारण के दौरान इनकी रासायनिक और एंजाइम संरचना में बदलाव होता है। पकने की इस प्रक्रिया में एंजाइम टूटते हैं, साथ ही स्टार्च जैसे पॉलीसेकेराइड्स हाइड्रोलिसिस प्रक्रिया से गुजरते हैं। ये प्रक्रिया स्टार्च को फ्रक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज जैसे छोटे अणुओं में तोड़ देती है। कि ग्रीष्म काल में आम यानी मैंगो फल का सेवन करें, जो प्रकृति का एक अच्छा वरदान है, इसकी उपयोगिता जानिए। आम यानी फलों का राजा, वैज्ञानिक नाम मेंजिफेरा इंडिका, कुल एनाकार्डिएसी उत्पत्ति इंडोवर्मा प्रक्षेत्र से एवं अन्य फल शहतूत, नारियल पानी, बेल, फालसा, खरबूजा, तरबूज आदि का सेवन गर्मी के मौसम में करना अति लाभप्रद है। आम में अमीनो अम्ल, विटामिन ए, सी और E, niacin, flavonoids, calcium, iron, magnesium आदि तत्व पाए जाते हैं। साथ ही ये पोटेशियम और बीटा कैरोटीन से भरपूर है। ये दोनों ही त्वचा संबंधी समस्याओं से बचाव करते हैं। साथ ही साथ इसमें मौजूद विटामिन आँखों के लिए काफ़ी लाभदायक हैं। विटामिन सी त्वचा के लिए उपयोगी है। ये इम्यून तंत्र को मज़बूत करती है और सर्दी में जुकाम से बचाव करती है। इसमें मौजूद लाभदायक एसिड जैसे ग्लूटामिन, टार्टेरिक आदि स्मरण शक्ति बढ़ाने में मददगार हैं। अच्छी मात्रा में फाइबर व रेशे होने से लंबे समय तक पेट भरे होने का एहसास करता है। कुल मिलाकर गर्मियों में आम का सेवन एक वरदान है। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर।